सवागत्णी करोगे, हमारा सो वेलकम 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 वेलकम, वेलकम वेलकम एव्वान् टो दिसजेश्टरे्टड करवावा सान। हमारा audio video video audio audio video audio एकदम भैतरीन तरीके से proper है सर आखिर आप आही गए अरे तुम बिचारे कब से बोल ले थे May 24 का सजेश्टर करवाओ सर है ना May 24 का जो exam paper है करवाओ सर आप करवाओ ना सर आप दोना आप दोना तो बस वह लेकर आगया हूँ तो अब कैसा होता है एक तो होता है कि मैं आपको पूरा paper बता दू बैठके solve करू तीन घंटा but the efficient way of doing it is trying to see the new questions क्योंकि जो same to same question है वो आप आप आलड़ी class में कर चुके हो आपने LDR question मार्क करता है आप उसको लिखके पैट्रिस करोगे तो आपने उसकी बात करेंगे तो अच्छा यह सब करने के पहले जो भी मैं लिखाऊंगा जो भी मैं mark कराऊंगा सब मेरे टेलेग्राम पर डाल दूँगा मेरे टेलेग्राम का लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अब बात करते हम इसकी पेपर की तो इसमें अगर मैं बात करू तो there was only one question which was new बाकि सारे normal questions था आपके question में मिलेंगे question bank में मिलेंगे number change के पूछ लिया है ना तो सब कुछ normal था तो honestly बोलू May 24 का अगर मैं आपको कहू कि suggested मैं आपको कुछ practice करना है that is question number one ठीक है it includes parent plus subsidiary plus associate ठीक है इस question को tackle कैसे करना चीए ऐसा थोड़ा सा नया question आया lengthy question आतो कैसे करना है वो सब की बात करूँगा बस इस question को जब मैं discuss करूँगा तो मैं इसको मेरे format में ले आया हूँ मतलब मेरी question bank का format होता है तो इसको मैंने अपने index 110 का पार्ट बना दिया है और यह वहाँ का question number 12 बन गया है तो जो मेरी latest किताब है इत्दम latest किताब है उसमें question number 11 तक जो MTP 8DB का section है वहाँ question number 11 तक end होता था तो यह question number 12 से शुरू होगा तो आपके वास मेरी किताब हो ना हो क्या फरक बढ़ता है सरी हमको कहां से मिलेगा अगर हमारे पास नहीं है तो टेलिग्राम पे डाल दूँगा इसका जो proper version है बिना किसी marking का वो भी डालूँगा इस question पर जो marking करूँगा वो भी डालूँगा और इसका solution में डालूँगा तो main discussion इस पूरे वीडियो में हम इसी के उपर लखने वाले that is question number 12 ठीक है? तो ये suggested में करके कुछ धंका करना है तो इसी के उपर आपको focus करना है क्या आपके बात समझ आती है? बस अगर इस समझ आता है तो बीना आपका जरा भी time waste की है हम शुरू करेंगे इसके discussion के साथ ध्यान रखना पूरे paper में बाकी सारे question मैं चाहूँगा आप एक बार देखो but there is nothing new in that ठीक है? तो मैं चाहता है बता दू आपको starting में एक बार कि पहले जो इतने भी questions है remaining वाले आप देखो अच्छा रहेगा आपकी practice हो जाएगी वो papers में but जो नया question है उसको आपन detail में विस्तार में समय से अच्छे समय लेकर discuss करेंगे तैयार हो guys चलो तो फिर शुरू करते हैं देर किस बात की? आजाओ तो basically it is not only a question of 110 it is also a question of 110 plus in-28 आप उसके बेना नहीं कर पाऊ गया 28 भी आपको आना चाहिए भाई ध्यान रखना प्लीज ओके? चलो चालो करें? yes, LDR question है यह आपके May 24 के exam में आया था ठीक है? और ये question पता है कैसा है? ये question जब exam में आया ना तो it was something new क्यूंकि अब तक कोई भी ऐसा question exist नहीं करता था ICI के module में, final में जहाँ parent हो, साथ में substitute ही हो साथ में associate हो बट yes, ऐसा नहीं था कि it was, क्या बोलते है adjustments एकदम कुछ नहीं पूछ लिए they were within the syllabus बट yes, जब पहली बार ऐसे क्वेशन आता है, नया सा आता है तो घबराता है थोड़ा सा बच्चा और ये compulsory question में आया था क्या बात कर रहे हो सा compulsory में तो इसको tackle कसे करेंगे exam के अंदर देखो, जब CA का paper दे रहे हो एक का दुखका तो ऐसे question निकलेंगे तो ऐसे question को tackle करने का तरीका क्या होता है इसको exam में later stage पे चालू करने का मतलब जब आपको देख के समझ रहे कि भाई ये lengthy question है, देखो, ये question board है manageable, है easy question लेकिन time बहुत खाएगा है तुमारा क्यूंकि एक तो subsidiary, साथ में associate, तो time जाते जाते है ना है ना, तो आपम कोई दिक्कत निये, पूरा question बढ़ेंगे मैं question शूरू करने के पले, एक और चे बताना चाहूंगा ये पूरा question बढ़ेंगे, ठीक है इसमें कुछ adjustments भी है अब इनोंने question की drafting में दिक्कत कर दीती है ठीक है, dividend को लेकर उसका जो language और प्रॉपर नहीं था तो इनोंने उस चीज के तीन solution मना के दिये ठीक है, तीन solution वो बोलता है, हमने क्योंकि drafting में दिक्कत है मतलब इसमें clarity नहीं है, तो तेरा three possible scenarios ठीक है, इनोंने तीन बार पूरे question को solve किया है, मतलब किसी बच्चे ने तीनों में से कोई भी assumption लेकर solve किया रहेगा तो उसका वो right मान के तीन बार solve किया है सर हम कौनसा करेंगे, ठीक है तो एक काम करते, पहले पूरा question पढ़ते और मैं बता दू, मैं आपको अपने को फसना नहीं है भाई, अपने हर तरीके से prepare हो कर चलेंगे बराबर तो मैं आपको तीनों solution करवाऊंगा और ऐसा नहीं है कि तीनों solution अग्दम ही अलग है मान लो, 15% 20% थोड़ा change होएगा बाकी पूरा solution सेम है और मैं इतना concise करके आपको शांदा तरीके पढ़ाऊंगा ना आपको A में, B में, C में क्या-क्या फरक है सब समझेगा अच्छे तरीके से बस अब इसके लिए अपने को 110 आना चाहिए और 28 आना चाहिए 110 में parent, subsidy का consolidation 28 में parent और association का CFS यह आना चाहिए अपने को बराबर अगर basic idea है तो काम चल जाएगा ठीके? अगर chapter छोड़ रखाया मालूम बड़ा यह मत देखना भाई समझेगा ने फिर ठीके? चलो आपन हर चीज को अपने step में करेंगे इसको भी आपने step के format में करेंगे अब देखो चालू करने के पर इतता में आपको ज्यान दे रहा हूँ मतलब कुछ तो है इस question के अंदर अच्छा question है ठीके? चलो और ऐसे question के exam में deal कैसे करनेगा उस पर वापस last पर चर्चा करूँगा tension मत लेना अब फिलाल हम सारे चीजों को छोड़के इस question को solve करने पर focus करते है ठीके? आजाओ आजाओ boss करा दूँगा tension लेनेगा नी भाई है ना tension लेना मत आजाओ क्या बोलते है सुनना? the accountant Mr. Ramesh Khanna, Khanna, Khanna भी ने, Khanna of H limited submitted with the following information or standard on balance sheet extract ठीक है तो H, S और A ठीक है तो अब इसमें थोड़ा balance sheet देने का तरीका थोड़ा casual है ऐसा कहसा casual है सुनना? ये आपका जो equipment है ठीक है? फिर आपको दे रखा है investments अब ये H ने कहां-कहां invest किया ये दे रखा है तो H ने ये S में invest किया और H ने ये A में invest किया ठीक है? तो S में invest किया और A में invest किया S में कितने invest किया? 14,000 shares तो percentage take निकालना पड़ेगा न अपने को कैसे निकालेंगे? तो आप जाके देखना S के total shares कितने है? ठीक है? हर एक share का face value 10 rupees है तो S के shares होएंगे अगर आपको number share चीए तो 1-0 निकाल दो तो 20,000 shares है total S के और A में है total 10,000 shares बराबर अगर आप अभी compare करोगे तो out of 20,000 मेरे पास कितने S में? 14,000 है मतलब मेरे पास 70% stake है and out of 10,000 मेरे पास कितने stake है? 4000 तो मेरे पास 40% stake है समझा कैसे निकाला? समझा यह वाला part आ गया हूँ अब अपने को data देखे रखे है, ठीक है? अच्छा इसमें अभी देने का तरीका देखो, हा मैं क्या बोला? तरीका देखो कैसे? पहले PPE दिया, फिर दो investment दिये अब उसका total outer column में दिया है, तो confuse मत होना यह किया है? यह इसका total outer column में ऐसा देते नहीं, इन लोग का actually देना चीए नहीं था एसा तो उनको समझा मैंने क्या बोला? इनको सिधा सिधा देना चीए था H, S और A, वो confuse करने के लिए आगे अलग दे रखे कि S का total करोगे इसका तो यह इतना आ रहा है, current का total इतना आ रहा है, वो time बस करकर रखे वो ध्यान रटा, confuse मत होना वसमापन करेंगे आगे, फिर बाकिया आपको data दे कर रखे, कोई दिक्कत नहीं है following additional information is available in respect of these companies, ठीक है, अपने को adjustment दिया वे बहुत सारे अभी, देख लो क्या क्या बूलते है, सबसे पहला H limited purchase the shares in S on 31st October, यह क्या बन जाएगी, यह आपकी बनेगी date of acquisition, 31st October को purchase क्या, मतलब प्री में कितने महिने, प्री में 6-7 महिन आएंगे, April, May, June, July, August, September, October, 7 महिने, 31st October तगे नहीं इसलिए, आगे, और when retained earnings of S was 5 lakhs, अब खास बात यह है, normally इन लोग क्या करते थे अपने साथ, इन लोग अपने को बोलते थे, acquisition साल के बीच में किया है, और retained earnings day 1 का दिया करते थे, इन्होंने ऐसा नहीं किया, इन लोग अच्छे लोग है, इन लोग को बोलो, thank you, क्यों, इन्होंने बोला, जिस द तो क्या, इसमें मैं time adjustment करूँगा, दा answer is no, no time adjustment is required, क्योंकि directly आपको उसी दिन का दे रहा है, perfect answer, उमको समझा, तो subsidy के return earnings की इधर है, मैं लिखे दूँ इधर, यह 7 lakh के return earnings था, इसमें से, 5 lakhs आपके pre में आ जाएगा, और बाकी 5 lakh आपका post में आ जाएगा, यह इधर ही लिख तो वहाँ, इनसान, अगर question ध्यान से नहीं पड़े तो फसेगा, ठीक है, उसके लावा, and the shares in A limited, A अपनी associate है, देखो, जिसमें अपना stake 70 है, वो subsidy जिसमें अपना stake 40 है, तो A का, वर required on 30th June 23, when it's retained earnings to debt, 1,75,000, तो अगर मैं A की बात करू, A की तरह यह रहा, A, तो A का pre वाला balance किता है, 1,75,000, और A का post वाला balance किता है, तो 1,00, 3,00, sorry, 4,24, minus 1,75, which will give me, 2,49,000, बराबर है, 4,24, minus 1,75, हाँ, 2,49,000 आपका कितना आ जाएगा इदर, इसके post में आ जाएगा, ठीक है, अच्छा, आप बोलोगे सर, associate में कहें pre post कर रहे हो, associate में कहें pre post कर रहे हो, अरे सुनो ना मेरी बात, शायद associate का INA, date of acquisition का directly available ना हो, तो अपने जित्ते भी question associate में किये, वहाँ directly INA दिया वो तो था fair value case आपसे, शायद ना दिया रहे है, तो associate का भी तो INA आपन equity capital plus other equity pre वाला करके निकाल सकते हैं, क्यों निकालेंगे INA, associate वाले case में day one पे करते हैं, calculation of goodwill or capital reserve, उसके लिए लगता है अपने को, अच्छा, उसके अलावा, post का क्यों काम आएगा, associate के post के सारे profit में, अपना हिस्सा होता है, associate ने post में, पिरल में profit कमाया, अपना investment बढ़ेगा, associate ने post में, उसे है profit कमाया, अपना profit बढ़ेगा, तो वैसे, associate का post का reserves बढ़ा है, तो अ as on 31st March 24, include inventory valued at 60,000, which has been purchased from H Limited, on 1st Jan 24, at cost plus 20%, अगर आप ध्यान से देखोगे, यह transition किन के बीच में, यह transition H और A के बीच में, मतलब parent और associate के बीच में, सबसेटर यहां, picture में नहीं आती है, ठीक है, तो आप हमेशा यह देखना, किसने किसको बेचा, तो वो बोलते है, A के बास inventory थी, which had been purchased from H, तो एक काम करते हैं न, एक काम करते हैं न, इधर रहूं, मैंने यह question को है न, एक second, question number 12, एक second न, आगया, आगया, question number 12, LDR, मैं एक छोटा सा working note पहले बना के रख लेता हूँ, working note, अब यह URB को लेकर है, ठीक है, किसने किसको बेचा, H ने बेचा है A को, है न, तो यह अगर आप ध्यान से देखोगे, H sold to H, H, sorry, H sold to A, तो यह है parent, यह है associate, ठीक है, तो यह कौन सा type का transition होता है, अगर आप ध्यान से देखोगे, बढ़े ने बेचा छोटे को है, तो यह downstream होता है, ठीक है, अब दा question is, इसमें आपन eliminate करेंगे, profit element क्या रहेगा, तो normally ऐसा होता है, cost plus profit is equal to sales, बराबर, अब आपको जो value दे रखिए, inventory of A, as on 31st March 24, included inventory value दे 60,000, तो A के point अब इसे value दे रखा है, बराबर तो जब, आपने बेचा रहेगा A को, तो जो आपके लिए selling price है, वो A के लिए cost होगी, बराबर, मतलब A का अगर value 60 है, तो वो इस पूरे transaction का selling price होगा, मतलब A के books में कोई चीज पढ़ी है, तो A के books में as on a selling price पर पढ़ा, जो भी पढ़ा है, तो अपने को 60,000 दे रखा है, वो इस साब से दे रखा है, अच्छा, वैसे by the way, ratio क्या बोलाव है, ऐसा बोलाव है, cost plus profit is equal to sales, cost पर 20% है न, अब अपना sales दियावा 60,000 रूपीज, तो profit element कित्ता रहेगा वाई, cross multiply करोगा, तो निकलेगा profit element, it will be 10,000, बराबर, तो ये URP eliminate करोगा आप, 10,000 का, अगर आपने 10,000 का URP eliminate किया, तो cuttus लगाओ सरपे, क्यों? अरे भाई, अपने और associate के बीच में, रिष्टा सिफ 40% का है, तो जो भी होगा, सिफ 40% जित्ता होगा, into parents share, that is 40%, देखो, subsidiary होता तो पूरा करता है, eliminate, associate के साथ अपना रिष्टा जित्ता होता होता होते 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 हैं, eliminate सिखाए ना, आपने ये चीज, entry क्या आएगी, तो इसकी CFS में entry आएगी, consolidated P&L account debit, to investment, consolidated P&L में, किसका reserves कम करेंगे, ये profit जिसने कमाया, उसका reserve कम होएगा, ये profit H ने कमाया है, तो H का जो reserves है, H का जो consolidated other equity रहेगा, parent का जो other equity रहेगा, H का, आपन CFS में दिखेंगा न, other equity, वहाँ से कम करेंगे इसको, और दूसरा effect, आपके investment से कम होएगा, सर, investment से क्यों, investment से क्यों, investment से इसलिए, क्योंकि देखो, ये profit चला, ये inventory चलेगे, associate के पास, inventory parent के पास नहीं बची है, बराबर, तो इसलिए आपन investment कम करेंगे, देखो, associate का जो भी है, हम investment में दिखा रहे है, ठीक है, जब हम CFS prepared करते हैं, तो हम subsidiary के सारे, asset library take over करते हैं, associate का हम सिर्फ वासिफ, CFS में एक investment दिखाते, investment in associate, as per equity method, हम associate का सबको take over करते ही नहीं है, तो जब inventory associate के books में पड़ी है, मेरे पास तो नहीं है, और मैं वो take over भी नहीं कर रहा हूँ, तो मैं inventory नहीं किरा सकता, तो मैं investment कम करूँगा, सब अकिया दना अपने सब चीज़ यार, yes, 4000, 4000, जो मेरा equity method का investment है, उसमें मैं adjust कर दूँगा, लिखके रख लिया मैंने, ये मेरा हो गया, सबको समझाए वाला पार्ट, perfect answer, चलो, आगे बढ़ जाएंगे आपन, तो पहला दो adjustment हो गया, मज़ा आगया सब, तीसरा, trade payable of H limited, includes 24,000 payable to A limited, oh, the amount receivable being, recorded in the receivables of A, आप बोलोगे सब इंटर कंपनी ट्रांजेक्शन है, है ना, एक के trade payable में पैसा पड़ा है, एक के trade, receivable के अंदर पैसा पड़ा है, eliminate कर दो, एक सेकेंड, यह transition किछ के बीच में, यह H और A के बीच में है, this is between parent, and associate, क्या मैं associate को consolidate करता हूँ, क्या मेरे साथ में, the answer is no, associate का massive investment दिखाता हूँ, elimination कब होता है, जब associate का trade receivable, trade payable भी सब CFS में दिख रहा होता, नहीं दिखता है भाई, नहीं दिखता है, तो इसमें क्या करेंगे eliminate नहीं, मैंने आपको associate में कभी बोला क्या, कि trade receivable, trade payable eliminate करो नहीं, क्योंकि associate को हम पूरी तरीके से take over करी नहीं, बराबर, तो जब आपने associate का पूरा take over किया ही नहीं, associate का पूरा take over किया ही नहीं आपने, तो आप inter company eliminate कैसे करोगे, तो आपके लिए, वर्किंग नोट नमबर टू, trade payable and trade receivable is a transaction between parent and associate parent है H, associate है A लिखना, वी दो नोट take over we do not take over assets and liabilities of A therefore no inter company elimination is done वो ये वो वालब एजिश्मेंट है, लाल बटन दिख रहे है, नहीं देवाना, तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है, no entry, कुछ नहीं होएगा, वाव सर, लेकिन तुम सोचो ने, एक्जाम के सेनारियो में बच्चा बेठा है, उसका ता दिमाग चलना चाहिए न, तुम समझें ये एक्वेश्चन, मेरे साथ करने में आसान है, I can sympathize with the fact that, the students who are giving this question in the exam all, it is not very easy न, बट्या तभी तो सी है न, थोड़ा बहुत तो trickiness आएगा, अब पूरे पेपर में से एक्वेश्चन डिफिगल था, लेकिन बाकी पूरा पेपर किताब से था, तो बच्चे का focus हाँ होना चाहिए, यहाँ नहीं होना चाहिए, मतलब यह लाश्में करने का जो मिला bonus, वो अप्रोच होने चाहिए आपकी, anyways, चलो, ठीक है, तो इसके कोई entry नहीं आएगी, आगे, goodwill in respect of acquisition of S, has been fully impaired, subsidiary का जो goodwill अपना arise होता है, on take or a subsidiary, पूरा impaired हो चुका है, ठीक है, तो अब यह impairment किसमें allocate करें, तो देखना पढ़ेगा, goodwill fully कि partial है, आगे पढ़ते है, recoverable amount of the investment in A, exceeds its carrying amount, बराबर तो मतलब बेसिकली आपका जो investment in associative वह impaired नहीं है, NCI interest is valued at proportionate share of net identifiable asset, NCI है PSNA पे, याद है बताया था, अगर NCI PSNA पे, तो दिल पे हाथ रख्ये बताओ, जो दिल तु मुझे दे बेठे हो, goodwill कौन चा रहेगा, अगर NCI, very good answer, goodwill partial होगा न, अरे, P for PSNA, P for partial, और अगर goodwill partial है, तो सिर्फ parent का है, तो impairment loss भी कौन bear करेगा, अकेला parent bear करेगा, अकेला parent bear करेगा भाई, तो यह जितना भी goodwill आएगा, उसका जो भी loss है, वो सब parent के reserve से कम होएगा, ठीक है, तो अगर इसकी entry, आपको मैं rough में लिखाओ, तो entry कुछ ऐसी बनेगी, consolidated other equity, to goodwill, एक तरफ goodwill पूरा zero हो जाएगा, एक तरफ जो parent का other equity है, वो कम हो जाएगा आपका, अगर यह full होता, तो फिर loss दो लोग में बढ़ता parentancy है, यह partial है, तो अकिला parent bear करेगा, simple, मज़ा आगया सर, क्या concept clear हुए है सर, आगे, 10% dividend was declared, by both H and S, 10% dividend declared किया, सिर्फ declare का बोला हुआ है, अब कैसा होता है, dividend का accounting तब होता है, जब वो AGM में अप्रूर्व हो जाए, ठीक है, अब इसमें बोला है कि अपने shareholders को देगा, फिर, subsidy ने dividend declare किया, तो subsidy जो भी dividend देगा, वो अपने shareholder को देगा, बराबर of course, subsidy का एक shareholder parent ही है, आगे, उसके अलाबा वेरेस, A declarer dividend of 15% for the year, तो associate ने भी dividend बाटा, तो जैसी associate dividend बाटता है, आपको पता है न, in India's 28 equity method, अपना investment का value गिर जाता है, जो associate से अपने को dividend बिलता है, we treat it like a recovery of our investment, तो वो less करते हैं अपने investment, anyways, बट अभी ये declarer का बात किया हुए, तो ये adjustment को धंक है, पूरे question में as of now, ठीक है, आगे देखते, on 31st March 24, एस मेड़ा bonus issue, पता है आपने bonus की बाते कर रखी है, एक question भी था इसके उपर, जो past exam November 23 का question था, आपको शायद याद हो ना हो, कोई दिक्कत नहीं है, bonus का issue किया हुए, तो bonus में कुछ नहीं बोला है, तो आप हमेशा मानना, आपके pre वाले reserve से issue किया है bonus, ठीक है, अच्छा किस नहीं दिया है bonus, S नहीं दिया है, तो S जब bonus देगा, तो parent को भी bonus मिलेगा, ठीक है, anyways, वो किसको मिलेगा, उसे फरक नहीं पड़ता है, जब S bonus देगा, तो S का pre का reserves कम होएगा, हम मानेंगे pre reserve से दिया हो है, तो pre reserves कम होएगा, और आपका equity share capital बढ़ेगा, ऐसा क्यों bonus के entry पता है गया, क्या होती है, आपका reserve कम हो रहा है, और capital बढ़ रहा है, बस होई entry होती है इसकी, बराबर आप entry का मारतो, आप entry मारतो, आपके reserves कम होते, to equity share capital, यह entry होती है, अब कुछ नहीं बुला तो मानेंगे, pre से दिया हो है, तो इसका impact, net, देखो तो कुछ नहीं आता है, इसका impact, net में देखो तो कुछ नहीं आता है, पता है क्यों, क्योंकि एक तरह आप pre बाला कम करोगे, एक तरह आप equity बढ़ा होगे, तो आये ने उतना उतना है रहे गया ना, मैं दिखा दूँगा, potential मतलो, बट आपन adjustment कर लेंगे इसका, ठीक है, तो bonus के बात है, आगे, dividend were declared, but were not accounted by all these companies in the books, बोलता है, जित्ता भी dividend बाटता है, normally क्या होता है, dividend declare करने के बात, ये parent, subsidiary, associate, ये सब अपने SFS में accounting करकर रखते है, तो हम बात करते हैं, CFS में क्या करना चाहिए, हम तब बात करते हैं, CFS में क्या करना चाहिए, अब इन महारतियों ने, इसके accounting ही नहीं कर रखिये, dividend were declared, but were not accounted by all these companies in the books, before the year end, similarly the bonus issue by S, was not reflected in the balance sheet, as on 31st March 24, नहीं ये bonus का effect आपन देंगे, Sir, dividend का क्या करना है, ये ही इसके अंदर लफडा था, मैंने बताया था ना, question में 3 solution है, देखो क्या बोलता है, you are required to take a note of the above information available, and draw consolidated balance sheet of H Limited, notes to accounts are not required, ठीक है, तो notes to accounts नहीं चीए, लोगो 14 मा का question है, अब देखो, पहले ये पड़ो, since adjustment 5 and 7, 5 and 7 मतलब ये dividend और ये भी dividend वाला, of the question state that dividend has been declared, by all the entities, but no information is provided, whether it has been paid or due, in this regard, it may be noted that, since dividend is paid for the entire year, it is assumed that as final dividend, which is approved in the AGM, conducted at a later point, from the reporting date, मतलब it is possible declare तो कर दिया, लेकिन वो approved, AGM में होने के बार, declare किया है, पहले किया ये नहीं पता आपने को, ऐसा possible है कि declare तो आपने आज कर दिया, बट ओ AGM अप्रूव होना बाकिया, तो AGM अप्रूव होने के बात, फिर उसका accounting होता है, क्योंकि dividend is a obligation, only when it is approved by the shareholders in the AGM, अब, accordingly following assumptions are possible, based on the alternative solutions have been provided, ठीक है, तो अभी तीन solution दिया गया है, पहला, सबसे आसान, ignore the adjustment for dividend completely, as dividend has to be approved in AGM, तो आप बोलो के, मजा ही आगया सर, पहला ये ही करना चाहिए हमको, डिविरेंट को इग्नोरी कर दालो सर, तो अब मेरा अगर कामचुरी का मन होता, तो मैं बोलता है भाई, यही करो बाकी तो भूल जाओ, लेकिन, हम अभी यहाँ exam का paper नहीं लिख रहे हैं बैटके, हम यहाँ सीख रहे हैं, इन्होंने कल को ये adjustment properly draft नहीं किया, कल को ठीक करके पूछ लिया, तो फिर आपको B और C भी आना चाहिए न, बराबर, तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले A वाला सीखेंगे, पहले A वाला कर लेंगे, मान लेंगे dividend हाई नहीं, मान लो dividend हाई नहीं, भूल जो dividend को, पहले यह सीखेंगे, बट क्यूंकि अगली बर जब एक्जाम में आ जाए, तो आपका धिमाग चलना चाहिए, तो मैं आपको B और C भी करवातूँगा, ठीके, तो आपके लिए, होलली और सॉलली पूरा हो जाएगा, अगेन आल रिपीट, imagine जो बच्चे एक्जाम दे रहा है, उसको किता तकलीफ वो रहेगा न, तुम ड्राफ्टिंग बराबर नहीं करते हो, उस चक्कर में इधर प्रॉबलम होता ना बच्चे को, वो प्रॉबलम ना हो, इसलिए तीन सलूशन दिये, बच्चा बोलेगा, सरी, ये तीन सलूशन दियुको देख भी नहीं आया था, कोई बात नहीं, अभी सीख लेते हैं आपन, आचो, तो पहले आपन पहला वाला कर लेते, इग्नोर दे अजश्मन कम्प्लीट ली, ठीक है, आचो इधर, तो हम एक एक करके सॉल करेंगे, सॉल कैसे करना है, कोई नहीं, बस मान लो, एक सबसेटर के साथ, एक असोसेट भी है, तो जो स्टेफ्स अपन फॉलो करते हैं न, वो सबसेटर के लिए फॉलो करेंगे, और असोसेट का अलग से स्टेप बनाएंगे, वो एक सोसेट का वैलू क्या रहेगा, सी एक सेटर में, सी एक सेटर में, असोसेट के नाम का सिर्फ दिखता है, इनिवेस्टमेंट, बट उसका वैलू निकलता है, ऐस पर एकुटिय मेथड, बस वो साथ में करेंगे आपन, तो question becomes little bit lengthy, अभी मेरा main solution स्टार्ट हो रहा हूँ, उपर तो working note था, मैं पहले alternative number A, I am assuming alternative number A, जिदर आपने क्या किया हुआ है, ignore किया हुआ है, किसी भी तरिके का dividend, मालनो dividend existing नहीं करता है, ठीक है, मालनो dividend existing नहीं करता है, अब कैसे करें, कुछ नहीं, बताओ क्या करनेगा, तुमको सिखाया वे ना मैंने, बताओ, very good, सार, steps follow करनेगा, क्या step किया इधर आओ, सबसे पहले मैं subsidy के लिए कर रहा हूँ, for take or of subsidy in CFS, we will follow steps, सबसे पहला step number one PC, आपने 70% acquire के धियान रखना, सार, PC का आमाउंट इन दिया हुआ है, जब PC का आमाउंट ना दिया हुआ रहा है, तो investment की value देखकर निकलता है ना भाई, एना तो कितना रहेगा 5,60, उसके बाद step number two, question easy है वैसे, इत्ता कुछ है नहीं, आए ने, बट वो यह पहली बार करने तकलीफ होईगी जोड़ी सी, आए ने of, subsidiary का आए ने लेते हैं आपन, अब आए ने में दो चीज़े, एक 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 कापिटल ऑफ, S limited, दो तिन लेन छोड़के लिखना, फिर आप लिखोगे other equity of, S limited, अच्छा equity capital कित्ता दिया हुए S का, जाके देख record में, balance sheet में मिलेगा आपको 12 गुरुपिया, 2 lakhs, ठीक है, अब, आपका ये रहा pre, आपका ये रहा post, ठीक है, pre में कब तक का आएगा, 31st October 23, post में आएगा, 1st November 23 से लेकर, 31st March 24, मतलब, post में आपके 5 महिने आएँगे, 5 months, anyways, फिर आपको जो reserves का balance है, जो retained earnings का balance है, retained earnings नाम भी उज़ किया है ना भाई, देख ले एक बार, हाँ सर वो इनाम उज़ किया है, तो retained earnings आपको, already कब का दिया हुआ है, ये already as on, 31st October 23 का दिया हुआ है, कितना दिया हुआ था, माग क्या दना आपने, 5 lakhs pre, 2.5 lakhs post, आज़ा विदर, तो 5 lakhs आपके pre में आ जाएगा, और 2 lakhs 50 आपके post में आ जाएगा, सर मैं time adjustment कर दू कर दू कर time adjustment, करू मैं time adjustment, कर मत देना येडी की तरह, पहले बता रहो मैं, किया तो लपड़े हो जाएंगे, क्योंकि ये already 21st, 31st October 23 का है, तो करने का जरूवत ही नहीं है, सर और को adjustment है क्या, सिर्फ एक adjustment है वो है bonus, बराबर, तो क्या करें bonus का effect देना है क्या, दे देते इधर आज़ा, मैं थोड़ा नीचे किसका दू कहा, step number 2 को जगा ही नहीं है, सुनना, bonus में क्या होता है, it is nothing but, capitalization of reserves, तो reserves यहंगे कम, capital बढ़ेगा, तो आप बोलोगे less, bonus, अच्छा bonus कितना दिया भाई जानने है, bonus उसने दिया है, in the ratio of, one equity share, for every two shares held, one for every two, मतलब, number और shares थे कितने, 20,000 थे न, into, one by two के ratio में bonus दिया है, तो मैं इधर bracket में करू, working, 20,000 shares, into one by two, तो आपको मिलेंगे, shares कितने मिलेंगे, 10,000, अरे बट आपको, into रूपीज 10 भी तो करना पड़ेगा न, face value से multiply करना पड़ेगा न, face value, yes, तो कितना आएगा, capital में add कर दूँगे, क्योंकि, equity capital बढ़ता है, reserves कम होते है, अब actually, इन्होंने एक language भी लिखी हुई है, वो बोलते देखो, ultimately, pre, आपके आएने का part बनता है, equity capital आपके आएने का part बनता है, तो एक तरफ आप अपना, pre वाला balance गिरा रहे हो, एक तरफ equity बढ़ा रहे हो, तो आएने पे कोई impact नहीं है, इसका, आएने पे कोई impact नहीं है, तो अगर आप इसका effect ना लो, तो भी ठीक है, बट अपने safe side पर रहे हैं, ले लेने का भाई, क्योंकि इसमां assumption क्या है, कि bonus free से pay हो रहा है, कल को assumption कुछ और रहेगा, तो फिर और problem हेगी, तो भाई तुम ले लो, लफडा मत पालो, समझा, चलो ठीक है, और को adjustment है, और को adjustment नहीं है, सर, URP का adjustment, अब यू आरपी में, subsidy ने profit नहीं कमाया है, parent ने कमाया है, parent के other equity से less करेंगे, इदर आएगा 4 lakh, इदर आएगा 2 lakh 50, guys आपको हाँ तक clear है किया, sir dividend dividend, हमने assumption पहले क्या लिया है, dividend नहीं है, भूल जाओ dividend को, ठीक है sir, यादे आदत रखना है, total आयने लिखने का, total आयने में क्या रहेगा, equity capital, plus pre-vala other equity, अच्छा equity capital कितना है, 2 lakh plus 1 lakh का bonus बुनस भी है, तो 3 lakh लेके चलना, equity capital, ठीक है, तो 3 lakhs है capital, plus pre-vala other equity है, 4 lakh, तो total हो गया 7 lakhs, क्या आप सब यहां तक हो guys मेरे साथ, बोले yes no, pinky promise पक्की बात, आपका INA हो गया sir, sir इसका मैं क्या करू, कोई नी बाट दो दो लोग के अंदर, एक आपका जो H limited है, उसको मिलेगा 70%, और एक जो आपका नन्ना मुन्ना NCI, 30% उसको मिलेगा, तो 70% आएगा 1 lakh 75,000, और यह आएगा 75,000, बराबर जो parent का share है, वो आ जाके आप console other equity में आड कर देना, तुमको चेटों में लिख देता हूँ इदर, यह मेरे step number 5, console other equity में, basically parent के reserves में आड हो जाएगा, और यह जो NCI है, पता है अपन NCI में step 3A और 3B करते हैं, तो यह मेरे step 3B में आड हो जाएगा, जो year and के NCI उसमें आड हो जाएगा, खतम कहानी, आओ, तो step number 1 PC, step number 2 INA, guys मुझे याद नहीं आ रहा है, अगला step क्या होता है, अरे PC फिर INA, फिर क्या होता है, very good NCI होता है सर, आजाओ इदर, step 3, NCI, 30% NCI है, guys बताया ही नहीं, NCI कुन से, कुन से value पे निकालो, बता रखा है, on date of acquisition, बोलता है, PSNA use कर लेना, याद में आया क्या, yes, PSNA मतलब, INA का proportion, तो INA कितना था मेरा, 7 lakhs, उसका 30%, तो कितना आ जाएगा, 2 lakh 10,000, very good answer पलक, very good दिपिका, very good शशांक, very good पूजा, उसकी बाद क्या करेंगे, अपन add, sorry add नहीं, on year end क्या रहेगा, year end, तो NCI on year end में से वेखी फरक आएगा, जो opening के पहले वो लिखो inner column में, बराबर इसमें add कर दो, इसका post equation का हिस्सा, subsidy ने profit कमा है, तो ये भी हिस्सा लेगा ना मामू, 75,000, तो कितना आ जाएगा, 2 lakh 85,000, 2 lakh 85,000, 2-2 NCI क्यों निकाला, एक काम आएगा, goodwill निकालने के लिए, एक काम आएगा, consolidated balance ship बनाते time, ध्यान रखना, ठीक है, step number 3, done, step number 4, अगर तुमारी थोड़ी बुद्धी चल रही है, तो goodwill जीपी पी निकालोगे, तो मुझे goodwill काम आउन दे सकते हो गया guys, can you give me the amount of goodwill, में को good good काम आउन दोगे good good, बताव PC, 70% के लिए कितना था, उपर जाके देख, जाके देख record में मिलेगा, 5 lakh 60, plus plus plus, NCI 30%, अब ये डे कितरा 285 मत आड़ कर देना, ए, date of acquisition का goodwill चाहिए, date of acquisition के NCI consider करना, क्या रखना, on date of acquisition वाला, तो कितना है, 2 lakh 10,000, less, INA 100%, very good answer, कृतार्थ very good, 7 lakh less करोगे, तो good do आएगा, 70,000 का, आपको याद है न, मेरा NCI, नन्ना मुन्ना NCI, PSNA पे है, तो यह जो goodwill आएगा, यह partial आएगा, अब goodwill के साथ, क्या हुआ था, goodwill के साथ, very good, धोका हुआ था, धोका क्यों, यह बिचारा, इंपेर हो गया था, पूरा इंपेर हो गया था, यह मैं नहीं बोलता, वो खुद यहीं बोलते, बराबर, तो goodwill on year end, कितना बचेगा, इल्ले, शुन्य, निल, इस impairment की, प्यारी-प्यारी एंट्री देदो के, मुझे प्यारी-प्यारी एंट्री, इसकी, मांगी नहीं एंट्री, बट अपने record के लिए, consolidated other equity, to goodwill, 70,000, 70,000, यह आप, क्योंकि partial है, तो allocate only in parent, allocate only to parent, मतलब parent के other equity से, आपन less कर देंगे सर, मजा आ गया सर, very good, very good answer, तुम लोग क्या जवाब देरो, मजा आ रहा है मेरे को करने में, तु मैं से जवाब दोगे, तो मजा नहीं आ जाएगा, फिर आएगा step number five, बनाते ना आपन प्यारा-प्यारक, consolidated other equity, सबसे पहला आप लिखना इसमें, parent का other equity, सबसे पहला आप क्या लिखोगे, parent का other equity, कहां से मिलेगा सर, balance sheet से मिलेगा सर 9 lakhs, तो 9 lakhs लिख देंगे पहले, ठीक है, अब यहाँ एक subsidiary भी है, और यहाँ एक associate भी है, तो simplicity purpose के लिए मैं पहले ऐसे लिखूँगा, जितने भी subsidiary को लेकर adjustments है, पहले मैं वो करूँगा, तो उपर से चालू करना, सबसे पहले, यह URP, क्या subsidiary वाला था क्या नहीं, इसको बाद में देखते हैं, उसके बाद, subsidiary के post में मेरा हिस्सा, 1,75 यह record कर लूँ मैं, subsidiary के post में मेरा हिस्सा, 1,75 चैना record this, यह सर, करो record, तो add, post equation, profit of S, 1,75 उसके लावा और क्या था, और क्या था, goodwill, goodwill, loss, तो less, less, impairment of goodwill, 70,000, क्या इसके लावा और कुछ दिखा आपको, मेरे को लगता है, यही दो ही था फिलाल के लिए, ठीक है, फिलाल के लिए यह दो ही था, सर, close मत करना, इसको close मत करना, क्यूँ, अभी इसमें, associate के adjustments आने बागी है न, है न, तो यह अच्छा question है, associate के adjustment के का impact है, वो देखने के लिए, ठीक है, करते है आपन, तो यह मेरा subsidiary close हो गया, subsidiary close हो गया मेरा, अब मैं associate का, इंवेशन का value निकालूंगा, ठीक है, तो एक पांचे line छोड़ देना, safer side पे रहने के लिए, ठीक है, अब मैं बात करूँगा, पूचा बुलते इतना ही था, इतना ही था, बट वो ही है न, कि exam में बिचारा बच्चा पहली बार करा था, फशेगा थोड़ा, सवर कुछ नहीं, ठीक है, आजाओ, लेकिन जिस बच्चे का concept clear है न, वो थोड़ा बहुत हो टैकल कर पाएगा इसको, ठीक है, यूट किस में डिविरेंट न ही है न, वो फशा डिविरेंट के अंदर, वहाँ फचेगा न बच्चा, याँ नहीं फचेगा वो, ठीक है, आजाओ इदर, अब बात करेंगे हम, investment in A limited, as per equity method, अच्छा, इस case में सबसे पहले calculation क्या करना होता है, सुनना, सबसे पहले आप calculation करते हो, of goodwill या capital reserve, या तो word gb भी बोल दो है, capital reserve बोल दो बात तो एक ही है, सुन लो, तो सबसे पहले इसमें आता है, calculation of, goodwill slash capital reserve, in case of A limited, जो अपना असो, अरे निकालते हैं न, आपन याद हैं गुडविल रेगा, तो उसे disclose करने का, capital reserve रेगा, GBP रेगा तो record करने का, GBP भी बोल सकते हैं इसको, yes or no, yes, अच्छा, सबसे पहले मिरे को क्या चाहिए PC, आपने 40% acquire किया, सब कैसे मिला 40%, starting में देखा था न, आपने आपके बस 4000 shares है, तो आपने 40% acquire किया गाई, ठीक है, yes, उसके अलावा, उसके अलावा, अब आपको चाहिए PC, PC कैसे मिलेगा, जितना आपने acquire किया, कितने में acquire किया 40%, आपने 1,00,000 में acquire किया, उसके बाद आपको चाहिए, आएने, असोसेट के, अब जितने भी आपने छोटे-छोटे question के, वहाँ directly आएने का fair value दिया होता था, यहाँ दियावाई नहीं है, तो कैसे निकालेंगे, जब भी आएने ना दियावार है, तो आप लेना equity capital, प्लस प्री वाला अधर equity, तो मेरे असोसेट का equity capital कितना है, एक लाग है, और उसका अधर equity प्री में कितना था, 1.75, तो आएने हो गया 2.75, बट मेरेको आएने का सिर्फ 40 पसंट चाहिए ना, तो मैं ऐसा बोल दूँगा, 1,00, is my equal share capital of A, प्लस, प्री वाला अधर equity, is 1.75,000, इसका 40%, क्या मुझे बताओ कि कितना आएगा, तो 2.75 का 40% आएगा, 1.10,000, बताओ गुडविल की capital reserve, यह तो मुझे GBP या capital reserve चाहिए सा आ रहे है मुझे, नेगेटिव तो उतना ही आएगा न, अगर capital reserve है, तो हम इसको recognize करते हैं, अब सर इसकी entry का बनाएंगे, इसकी entry का बनाएंगे, इसकी general entry का बनेगी, एक तो आपका capital reserve book करना है, तो capital reserve has a credit balance, तो आप बोलते हैं न, 2 capital reserve, बेसिकली आपका other equity बढ़ जाएगा, consolidated वाला, और debit करोगे investment की value, मतलब इसका एक effect आपके investment in A limited में जाएगा, और एक effect आपके console other equity में आएगा, कितना, 10,000 और 10,000, तो एक काम करूँ किया, मैं लगे हाथ, other equity में इसका effect ले लूँ किया, मैं भूल ना जाओ इसलिए, तो आजाओ, associate के adjustment में पहला, capital reserve, capital reserve credit हो रहा है, मतलब reserve बढ़ेगा आपका, तो add गिया है मैं उसको, confess मत हो ना क्या गिया, ठीक है, अच्छा, अब वो investment की value निकाली लेते, investment as per equity method, A limited, as per equity method, ठीक है, सबसे पहले आप लिखोए cost of investment, cost of investment in A limited, on date of acquisition, कहां से मिलेगा, जितना आपके investment का value दिख रहा है, balance sheet में है, ये था ना, ये PC जितना pay के आपने, 1 lakh, सबसे पहले क्या add करूँगा, ये जो capital reserve का effect है पहले वो ले लो, इस पे investment बढ़ रहा है अपना, तो आपन बूलेंगे add, capitalism, देखो goodwill होता तो आपन कुछ नहीं करते हा, goodwill होता है अपन से लिखते है bracket में, कि this includes goodwill of this much, capital reserve है तो record करना होते है अपने को, तो कितना 10,000, पहला चीज, तो इसका मेरा दो effect लिया गया, हाँ sir, एक मैंने investment में add कर दिया, second effect मेरा काँ चला गया, फिट निकाला था ना आपने 2.49, उसमें अपना हिस्सा आएगा, तो आपन पहले वो ले लेते हैं, बराबर, अच्छा करनी का और सार्तक ने मेरे को एक और एज़िवन बताई दिया है, spoiler मत दो, वरना मेरा दुकार मन्द हो जाएगा, मजा कर रहा हो, अच्छा ले दर आओ, तो बोलेंगे add, के add करना है अपने को सबसे पहले, post acquisition share, of profit in a limited, इधर bracket में working दे रहा हों है, ठीक है, total उसका किता था 4.24, less 1.75 परीगा था, तो आपको post वाला मिलेगा, यह मिलेगा 2,49,000, बराबर, तो 2,49, पूरा मत record करना भाई, तुमारा सी 40% है, इसमें मालूम पड़ा, पूरा record करके बैड़ गए, 2,49 का 40%, very good answer, 99,600, इसका भी तुमको चेतों मैं, आपको मैं एंट्री दे चुका, इसकी एंट्री क्या होगी सर, एंट्री मारने से आपके आदे दुख दूर हो जाएंगे, इंवेश्मेंट बढ़ रहा है, तो consolidated P&L या other equity बोल दो, to investment, actually इसकी entry ऐसी होती है, consolidated P&L, to investment, बढ़ अपन पेनल तो बना नहीं रहे है, तो आपन add करेंगे, in other equity, option नहीं अपने बास, बराबर तो कर लो, एक effect तो मेरे investment में आ गया, second effect, तो कर लो add, post acquisition share, of A, कितना है 99,600, clear guys, दो-दो effect साथ में लेते वे चलो, वरना confusion हो जाएगा आपको फिर, ठीक है सर, ये भी मेरा हो गया, उसके लब आप सबने बोला, सर, आपने पता, URP की बात करी थी, वो कौन less करेगा, उसका भी तो effect था ना, एक console P&L, मतलब H ने profit कमाया, तो H का other equity कम होएगा, और investment कम होना चीए सर, इधर आजो, अरे मैंने ulti entry मार दीगा, सर, आप सुबे सुबे, बिवडा मार के आए सर, सौरी, investment to console other equity, ये entry होगी, यार सर, आप ऐसे मत करो सर, सौरी, करो ठीक कर दो इसको, क्या हलकी हलकी, लिटिल ले लोगे, तो ऐसा हो जाएगा आपके साथ, थाइंक यू फर रिमांडिंग, वरना मैं करी देदा पूरा का पूरा, ठीक है, यू आर्पी का इंटरे आपन उपर मार चुके थे, less, यू आर्पी, किता था 10,000, into 40%, तो यहां से यू आर्पी होएगा, less, बराबर और, सेकेंड डिफेट आपके कंसो अधर रिक्विटी में, less हो जाएगा, यू आर्पी, आप चिये तो रेफेंस देना, हमने वरकी नोट नमबर वन में डिसकुशन किया, इसका, तो दोनों जागे से मैंने, less कर दिया, ताकि मैं बोलू नहीं, clear क्या, yes, चलो, सही हो गया अभी जब कुछ, क्या मुझे आप investment की value दे सकते हो गया, और कुछ है नहीं मेरे साब से, 1,00, 10,00, 99,600, minus 4000, मेरे क्या आल सार है, 2,00, 5,600, 2,5,600, सब को समझा है यह वाला पाट क्या, चलो, क्या मांगिए balance sheet, बना ले गया, बना ले दे सर आजाओ, consolidated balance sheet of H, limited, year end का पुछा रहेगा मेरे साब से, as on 31st March, 24, as on 31st March, 24, ठीक है, a good question for understanding point of view, मतलब बहुत कुछ सीखने मिलता, इस question के अंदर अपने को, from that point of it is a very good question, ठीक है, चलो, हो सके question खुला रखो, नहीं है, तो कोई बात नहीं मुझे देखते वे चलो, सबसे पहले, अच्छा एक बात ध्यान रखना, जब मैं consolidate करूंगा, तो क्या मैं H, प्लस S, ये तो करूंगा ही, क्या मैं A को भी आड करतूं का, येड़े की तरह, क्या मैं Yedhi की तरह, एको भी आड करतूं क्या, कर्मत देना, कर्मत देना, लफड़े हो जाएंगे भाई, पूरे पूरे, सर नहीं करेंगे बोलो क्या करेंगे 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 यह करमत देना भाई पहले बता लफड़े वो जाएंगे पूरे पूरे ठीक है वो सिली मिस्टेक भहुत लोग करते सबसे पहले आपका असेट्स है असेट्स में आएगा नौन करेंट असेट ध्यान रखना आपको चेट्स में लिखाता हूँ रफ सुनो मेरी बात तुमें ना कन्फूशन नहीं करो इसलिए आपको लिखाता हूँ इदर हूँ एक चीज़ लिखाता हूँ सुनो एच एस ताना उसका नाम एच एच का ओल असेट लाइबिलेटी इकविटी अधर इकविटी बराबर जो एस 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 का ओल असेट एद लाइबिलिटीज एस का आपन अधर इकविटा का आपटन लिएते हैं बराबर और ए का सिर्फ इन्वेस्टमेंट का वैलू एस पर इकविटी मेथड देखो अगर तुमने ये मंत्रा याद कर लिया न ये बहुत खतना तुमको चीज लिखा दिया भाई मैंने ठीक है ये ये ध्यान रखना भाई एक के हवाई साब ये ध्यान लेगा तो मिश्टिक नहीं करोगे ठीक है तो अब इसी बात पे पी पी में क्या है फाई लेग फिफ्टी फो लेग एटी तो फाई पॉइंट फाई लेग प्लस फोर पॉइंट लेग कित्ता आएका टेन लेग थर्टी था उसे ठीक है उसके अलावा फिनेंशल असेट उसमें है इन्वेश्टमेंट अब देखो आपको पता है ना CFS में सबसेटरी का जो इन्वेश्चमेंट है वो ऐलिम्णेट हो जाता है बराबर जो असोसियट में इन्वेश्चमेंट है वो लाक पे नहीं दिखेगा वो आश पर इक्वीटी मेथड दिखेगा बराबर investment in A limited यह दिखेगा as per equity method यह हमको उपपर से निकल गयाता ना value कितना है 2,5,600 very good answer format इंका copy करो must ठकाटक इन्होंने proper format में दिया वे ना copy करना है बस और कुछ नहीं करना है यह हो गया फिर आएगा current assets आपका मैं कुछ भूल जा तो बता देना मुझे ठीक है फिर आएगा current assets उसमें पहला है inventory सिर्फ दो का लेंगे parent का किता है 485 subsidiary का 382,500 485 plus 382,500 अब इसमें एक लफडा पते क्या करोगे आप आप बोलो के sir वो URP था वो less करे क्या कर मत देना क्यो inventory किसके पास पड़ी थी मैंने क्या बोला sale के बाद ये inventory associate के पास जा चुकी है बराबर associate का inventory में take over कर रहा हो गया नहीं इसका मैं दो effect दे चुका ओल लेड़ी console P&L to investment inventory अगर मेरे पास होती मतलब अगर ये बाइचांस upstream होता upstream तो आप investment कम करने के बदले inventory कम करते क्यूंकि inventory मेरे पास पड़ी है बराबर लेकिन क्यूंकि inventory मेरे पास नहीं है associate के पास है associate के inventory में नहीं दिखा रहा हूँ तो इसलिए मैंने investment कम किया एक बात याद रखो, inventory अगर मेरे पास होती, उल्टा होता ये inventory मेरे पास होती, तो मैं investment नी inventory कम करता, investment तो कम होता, inventory भी कम होता, वैसा, वो आपन देखे यार, उसमें अंदर, वो मैंने N-28 मा पते question करा था, election 13 and 14 वहाँ जाकर देखलाना नहीं समझातो, ठीक है, अभी फिलार उस उर्प, as inventory is with associate and we are not recording inventory of associate don't reduce URP as inventory is with associate and we are not recording inventory of associate ठीक है, ध्यान रख नहीं बात का ठीक है, सर, कोई दिक्कत नहीं तो आपका inventory करता हो जाएगा, very good 687, sorry, 667,500 thank you for the answer 667,500 उसके लाबा और क्या है, आपके बास है financial assets, उसमें CCE है और trade receivables है CCE कितने है आपका 89 प्लस 98 बराबर कितना आएगा, very good 187,000 उसके लाबा trade receivables 395 और 3,05 अच्छा वो trade receivables में less करू क्या, कर मत देना आपने discuss किया है न, वो inter company नहीं है भाई तो यह आपका हो जाएगा, यह हो 4 lakhs, 7 lakhs हो जाएगा मेरे साब से ठीक है, yes correct me, तो कर देते हैं आपन, correct यह हुआ, अब मुझे liability वाला side करना है, वो में नीचे कर लेता है थोड़ा सा, जगा नी है मेरे पास चुली पूरी balance sheet में को नीचे लेटे नीचे यह थी, कोई बात नहीं, दे रहा है दूसरा है, दे रहा है दुरुस्ता है, दुरुस्ता कितना आ रहा है, 299, तुम लोग कितने अच्छे लोग रहे, 299, 0, 100, यह रहा है ठीक है, देखते हैं आपन, अभी एक साड़ आना से काम नी बनता है न, अगला भी आना चाहिए, ठीक है, इसमें आएगा equity and liability, इसमें आएगा पहला equity, इक्विटी में आएगा पहला equity share capital, अधर इक्विटी और NCI भी आएगा, इक्विटी capital, only parent का लेना, only H limited का आएगा, बराबर कितना आएगा, only H का equity capital, आएगा 5 लाग, 5 मतलब छोटा कोका कोला, पाच लाग, अभी अधर इक्विटी के लाँ आपनने प्यारा प्यारा मीठा मीठा step number 5 बना रखाया, इधर आओ, अरे step number 5 अगा close ही नहीं किया, आपनने close करो चलो, close करो, close, तो आएगा, 9 लाग, plus 1,75, minus 70, plus 10, plus 99,600, minus 4, 11,10,600 आ रहे गया, 11,10,600, कर दू, 11,10,600, आजाओ इधर, 11,10,600, ठीक है, NCI, step number 3B, year end का NCI निकाल चुक्या आपन, मैं रिकाल से, it was 2,85,000, वो record कर लेना भाई, हो गया, फिर आएगा liability, देखो liability में क्या है, एक तो है अपने बास non-current में financial liability borrowings, कोई change नहीं है, उसमें, non-current में, financial liability में borrowings, कितना है वो, 4,00,000, 4,00,000, it is equal to, 5,00,000, और current liability में क्या है, मेरे पास, financial liability में trade payables, कितना है वो मेरे पास, 3,79, plus 165,500, 5,00, 44,500, लेके प्रभु का नाम, लग जाओ काम पे टैली करने के लिए, आओ, भगवान जी बचा ले नाम को, ठीक है, चलो देखते है, टैली करता है कि नहीं, 5,00, प्लस 11,10,600, प्लस 2,85,000, प्लस 5,50, प्लस 5,44,500, जै माता दी हो गया भाई साब, टैलीड, 2,99, 0,100, 29,90,100, मज़ा अगया सर, मतलब अगर, डेविरा निकाल तो पिक्चर से, तो question तो होता है, हाँ, again I'm saying, होता है, इसका मतलब यह नहीं कि यह, बहुत ही easy है, easy है, लेंदी है ना, तीन घंटे में उसको, limited time में करना है, is a thing, तो वो of course practice करोगे, revision करोगे, तो हो जाएगा, ठीके, and मैं आपको यह भी बोल दू, exam में न, essay question के लिए prepared रहने का, देखो, 100 मका paper है, तुम कभी भी इस बात का, रुना निरो सत्ते की, equation difficult आ गया, आएगा ना भई, 100 में से, 20-30 मास का, तो उन लोग पूछेगे न, tricky, वो जो manageable portion है, वहाँ तुमारा focus रहना चाहिए, ठीक है, चलो, तो यह अपना, alternate number A हो गया, पका समझता है, यह समझता है, तो फिर मैं आऊँगा, alternate number B और C पे, क्योंकि B और C में, मैं सिव एक entry मरवाऊंगा, तुम से सब सिखा दूगा, मैं तुमको, पहले बताओ, A वाला समझता है, पकी बात, pinky promise, एकदम promise है, ठीक है, चलो, अब B वाले पार्ट पे बात करेंगा, alternative number B, आओ, I hope guys, आपको A वाला पार्ट समझा, I have tried to simplify this, to the maximum extent possible, ठीक है, मतलब जितना हो सकता है, मैंने आपको एकदम, easy करने का try किया हुए, ठीक है, चलो, अब आजाओ, अपन करेंगे, B वाला alternative, B वाला alternative में क्या है, consider dividend as declared, but not paid, मतलब, मान लो कि, dividend declared तो हो चुक है, बट पे नहीं हो, इसका क्या मतलब हुआ, मतलब dividend के जब entry मारोगे, तो आपके entry कुछ ऐसे बननीगी, suppose dividend आपको pay करना है, तो dividend expense, to cash bank मत करना, आप बोलो के to dividend payable, ऐसा, और जो pay कर रहा हूँ, उसके लिए वो expense नहीं है, actually, वो reserve से कम करेगा, ऐसा, example दे रहा हूँ आपको, तो second वाले का, यह मतलब है कि आपने, declare कर दिया है, मतलब liability arise हो गई, pay नहीं किया आपने अब तक, तो sir, क्या फरक पड़ेगा, यह बताता हूँ मैं आपको, बट इसके लिए ना, dividend वर declared, but were not accounted for, by all the companies in the books, before the year end, dividend का accounting, किसी ने भी अपने SFS में नहीं किया है, देखो यह फरक है, आपने जितने भी पहले वाले, CFS के questions देखे हैं ना, जो ICI के आपने पुराने पहले वाले questions देखें, जो अपने module में है, जो previous RTP, MTP में, हर जगे पता है क्या presumption होता था, कि subsidiary ने अपने SFS में accounting कर दिया है, parent ने भी उसको अपने SFS में record कर लिया है, तो CFS में आके हम उसको eliminate कर देखें, ऐसा कुछ याद है किया, मैं आपको याद दिला था, सुनना, वापस से, हर जगे जितने भी पहले questions किये, उसमें presumption होता था, कि subsidiary ने तो dividend pay किया है, subsidiary in accounting कर लिया है, second, parent ने भी उसको अपने SFS में record कर लिया है, तो फिर हम क्या करते थे, तो उसको eliminate करते थे, sir eliminate कैसे करते थे, तो मैं आपको एक रफवक बताता हूँ, पहले हम क्या करते थे, in all, previously, solved questions, there was a, a presumption that, subsidiary had, recorded the dividend paid, in SFS, and, ये मैं specifically, subsidiary के dividend के बात कर रहा हूँ, subsidiary के dividend के बात कर रहा हूँ, जो subsidiary dividend अनौन्स कर रहा है वो, the dividend which is going to be paid by subsidiary, उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है, in all the previously solved questions, there was a presumption that, subsidiary has recorded the dividend paid, in SFS, and parent, also, has, recorded the, dividend received, तो, इसलिए हम पहले पते हैं क्या करते थे, अगर आपका ये presumption होता था, तो आपन पहले ऐसा करते थे, subsidiary के, post वाले resource में, add back करते थे, बराबर, 100%, जित्ता भी वो dividend का amount है, फिर, जित्ता भी parent का share है, वो हम कंसो, other equity से less करते थे, और जित्तना भी, NCI का share है, वो हम NCI के, year end के balance से less करते थे, अब देखो, मेरे को मान के चलना पड़ेगा, आपने पहले CFS पढ़ रखाया, अब मैं वो ऐसा क्यों करते थे, तो वो उस discussion में नहीं जाऊँगा, क्योंकि आपन question कर रहे है, कंसा पता चुका मैं आपको, ऐसे करते थे थे था न, बट वहाँ, कब ऐसा करना था, where we were presuming that, subsidy ने dividend pay करके record कर लिया है, और parent ने भी उसको income record कर लिया है, तो हम यह करते थे, इस बार ऐसा नहीं होगा, in this question, ऐसा मत करना, not to be done, in this question, for dividend by subsidiary, मैं specifically सिफ subsidiary वाले dividend की बात कर रहा हूँ, बाकी company के dividend का treatment बड़ा simple है, ठीक है, समझा यह, यह हम पहले करते थे, अब ऐसा नहीं करना, तो आप कैसा करना है सर, सुनो मेरी बात, अगर आप पहले record करते थे, तो elimination की बाते आती थी, बराबर, अगर आपने पहले record ही नहीं किया है, तो क्या यह eliminate करने की बाते आएंगी, वापस से, इसका मतलब क्या, क्या सर को एंटरी निया आने वाले क्या, नहीं, एंटरी आएगी, देखो, इंटर कंपनी, जो सबसीडी और, पैरेन के बीच में होता है, वो eliminate होता है, इंटर कंपनी टारंसेक्षण, जो parent और, सबसीडी के बीच में होता है, और सबसीडरी का, सब्बोल मेरा कोई dividend receivable है, और सबसीडरी का dividend payable है, तो मेरे और सबसीडरी का हम assertability eliminate कर देते थे, बट जो सबसीडरी और NCI के बीच का है, उसका elimination कभी नहीं होता है, तो इसलिए, अब मैं क्या करूँगा, एक तो long cut तरीका है, क्योंकि आपने SFS में record नहीं किया है, तो पहले जाकर सबके SFS में record करो, और फिर जो normal procedure है वो follow करो, बट वो long cut हो जाएगा, वो बहुत long cut हो जाएगा, वापस है, पहला तरीका क्या है, कि सबसीडरी को बोलो, भाई तो अपने SFS में record कर, पैरन को बोलो, तो तो अपने SFS में अपने income record कर, और फिर ये procedure follow करो, वो एगा long cut भहेंग कर, एगा shortcut, अब मैं आपको shortcut दे रहा हूँ, dividend को लेकर, ठीक है, dividend, shortcut, ये कब follow करना है, जब dividend का treatment बुक्स पे नहीं हुआ है, तब, ठीक है, अब तीन company के dividend की बात करेंगे, तीन company का, मैं पहले, जो main company उसकी बात करूँगा, अब सबसीडरी का है, ठीक है, main सबसीडरी है, तो पहले, dividend by, सबसीडरी, ठीक है, सीधा हमें CFS की बात करो, CFS में क्या impact रहेगा, impact in CFS, मैं net entry बता रहाँ को, ठीक है, journal entry क्या रहेगी, माल लो सीवे NCI बाला record करना है, बराबर, तो NCI को आप जो भी dividend दोगे, तो बोलना, NCI account debit, 2, हमने क्या माने, alternate number B में, dividend is declared, but not paid, तो आप बस, 2 cash bank मत करना, 2 dividend payable कर देना, अब देखो, मैं चाहू तो इसके उपर, बहुत राम कतार, discuss कर सकता हूँ, वापस से, कि ऐसा, पहले record करेगा, eliminate करेगा, तो net defect ये रहेगा, बट, मुटा मुटा ये आने वाले, exam में time नहीं होगा, उत्ता सब दिमाग करनेगा, समझा, तो अगर तुमको try करनेगा, तो घर पे खाली बेटो, तो कर लेना, पहले SFS में impact ले लो, फिर CFS में limit कर लो, तुभी same net defect आएगा, उस अच्छा इतना record कर लो, कितना है, subsidy का dividend करता था, अब एक एक करके बात करेंगे, ठीक है, मैं इधर heading दे दू, क्या, alternate number भी है, इसको भी नीचे ले आते, और बोलते है, alternate भी, dividend declared, बट not pay, ठीक है, ये वो alternative भी है, अच्छा, subsidy का dividend का amount कितना है, बोलते है 10%, 10% हमेशा किसका लोगे, share capital का लेना, बराबर गया, तो NCA का कैसा निकालोगे आप, dividend by subsidiary is how much, dividend by subsidiary is, 2,005 का 10%, equity share capital उसका 10%, तो आएगा 20,000, बट NCA का share किता है, तो 20,000 into 30%, ये है आपका dividend amount, और ये है NCI का share, तो मेरे ख्याल से आएगा 6,000, तो इट विल भी, 6,000 and 6,000, तो CFS में net impact, CFS में dividend का net impact से इतना रहेगा, कि एक तरफ आपका NCI जो है, वो कम हो जाएगा, और एक तरफ liability, एक create करनी आपको dividend payable की, पहला, एक ये तरीका है, सेगंड तरीका क्या है, SFS में जाके पहले, subsidiary के dividend record करो, parent के income में book करो, और फिर ये वाला follow करो, वो long cut हो जाएगा, तो net ये follow कर लो, ठीक है, दूसरा, और dividend किसने pay किया था, बाकी दुनों का dividend बड़ा simple है, सुनना, एक और dividend pay किया था, dividend paid by parent, अच्छा जो parent ने pay किया, parent ने dividend subsidiary को नहीं पे किया, parent ने dividend अपने holders को पे किया है, तो ये जो dividend pay करेगा, उसका inter company से कोई रना दाना नहीं है, ये अलग है, तो इसका capital किता था भाई, इसका capital वाई, फाइल लैक्स, इसने पे किया होगा, फाइल लैक्स का, 10%, पचास अजार, dividend की normal entry क्या होती है, आप बोलते हो, consolidated other equity, आपके reserves काम होते है, dividend expense की वज़े से, 2, हम क्या मान रहे हैं, यह हमने dividend pay नहीं किया है, तो आप बोलोगे, 2 dividend payable, 2 dividend payable, कितना, 50,000, 50,000, इसका impact क्या रहेगा, आपका conservative equity घटेगा, लेस होएगा, और dividend payable, liability rate हो जाएगी, tension मतलों मैं सारे impact, balance sheet पे क्या रहेगा, दिखाऊँगा, बहुत simple है, उसके बाद, तीसरा है dividend by associate, अब देखो, associate ने जो dividend बाटा, उससे मेरे को फरक नहीं पड़ता है, उससे मेरे equity method पे क्या फरक पड़ेगा, वो देखना है, associate ने जो dividend बाटा, उससे मेरे को नहीं फरक पड़ता, मेरे को सीफ ये देखना है, मेरे equity method के investment पे क्या फरक पड़ेगा, आपको पता ना, मैंने बताया था, dividend is like a, recovery of your investment, बराबर, तो उसकी entry का रहती है, अगर पैसा आ गया है, तो आप बोलो के bank account debit to investment, अगर पैसा नहीं आ है, तो बोलेंगे dividend receivable to investment, simple, वापस से, associate ने dividend बाटा, उसका मेरे CFS पे क्या impact है, parent बोलेगा, मैं देखूँगा मेरे investment पे क्या impact आ रहा है बस, क्यूंकि associate का आपन सब कुछ रिकॉर्द नहीं कर रहे है, जैसे subsidy का क्या करते है, अपन सब कुछ रिकॉर्ड करते है, इसलिए आपन देखते हैं कि, Subsidary एन liability book की, तो मेरे को भी liability book करनी पड़ेगी, subsidy liability book की, मेरे को भी book करनी पड़ेगी, associate में इसा नहीं है associate में I am only concerned with my share of investment बराबर मेरा investment पे क्या impact है तो it is dividend received is like a recovery of investment less करते है ना आप investment से तो entry क्या है पैसा आ गया तो bank account debit to investment पैसा नहीं है तो dividend receivable to investment simple तो इधर आजाओ dividend by associate बराबर इधर चे तो note लिखा दूँगा एक पहले entry लिखलो फिर note लिखाता हू general entry हमने क्या मारे dividend declared but not paid पैसा नहीं आया है तो आप बोलोगे dividend receivable to investment in A limited अच्छा A का A ने कितना dividend बाटा भाई एक लाख का 10% but मैं सब कुछ मेरे share जित्ता ही करूंगा that is my share in associate 40% 4000-4000 इसका impact क्या रहेगा आपका investment गिरेगा और balance sheet में dividend receivable आप बुक करोगे यह इसका impact रहेगा अब आप सोचो यह entry बिचारे बच्चे को एक्जामे क्लिक होने वाली है गया सवाली ने उठता है और यह 15% रहेगा dividend sorry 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 15% है sir sir 15% है sir thank you for reminding us it is 15% तो यह 6000 हो जाएगा फिर तो बिचारे बच्चा पहली बर में तो कहां से click करेगा न यह तो पहला assumption अच्छा था उच्छा था उच्छा था उच्छा था उच्छा था एक्जाम पॉइंट अफ इसे बट फिर अभी यार सीख रहे हो तो पूरा सीख लोना अच्छे तरीके से ऐसा सबको पहले entry समझे क्या यह entry समझे ना impact बड़ा simple है वो balance sheet ऐसे बनेगी ऐसे ऐसे बनेगी balance sheet बागे तुमको समझा के यह वाला part पक्का ठीक है अच्छ में नोट लिखा दू associate में we do not consolidate a certain liability of associate we do not consolidate a certain liability of associate therefore liability of dividend payable is not recorded in CFS we just record R मतलब H लिमिते share of dividend receivable we do not consolidate asset liability of associate वराबर therefore liability of dividend payable is not recorded in CFS we just record our share of dividend receivable Krishna ने एकदम करेट बोला है sir Krishna ने पूचा sir basically मतलब parent के point वेचे entry करनी है एकदम सही बस फरक इतना subsidiary वाले case में हमको ये entry भी मारनी पड़ती है because subsidiary का हम सब कुछ take over करते subsidiary को बोलते है जो तेरा है वो मेरा तो अगर कोई चीज subsidiary को pay करने liability है तो हम भी take over करेंगे उसको ऐसा CFS में बस clear वाला part ये important है ये समझाने में energy आती है अपने को energy यहां लगती है अब ये ना मैं पता है क्या करूँगा आपके लिए काम आसान करूँगा अगर मैं पूरा question solve करूँगा ना तो आपको कभी भी impact दिखेगा ही नहीं अब देखो मैं क्या मस्त काम करूँगा सुनो अब आप देखना सिर्वा step 2, step 3, step 4, 5 ये पूरा copy ठीक है अब ये ना आपको पूरा impact समझेगा कि कैसा impact लेना इसका done इधर किया paste अब ये मैं पूरा question करूँगा as per alternative number 1 जिसमें step sorry, alternative number 2 step number 1 था PC, 70% फाइलक सिर्टी था अब ये ना सुनना आप करू मत आप देख लो copy आप आराम से बाद में कर लेना घर पे इसी बाहने 25 भी हो जाएगी थोड़ी सी अब देख लो ये जो entries है ना बस इसका impact solution में लेना है alternative number B में ये जो entries है बस इसका impact solution में लेना है कहां का impact आएगा एक impact आपके NCI में आएगा बराबर एक impact आपके other equity में आएगा और एक impact आपके investment in eliminated में आएगा बाकि दूसरे दूसरे impact दो dividend payable, dividend receivable मैं impact लेता हूँ, सुनो मेरी बात एक एक करके, सबसे पहले, क्या मेरा PC बदलेगा नहीं सर, क्या मेरा INE बदलेगा कुछ नहीं बदलेगा सर, पहरा impact NCI में था तो मेरा NCI कैसे बदलेगा देख लो अब जो बदलेगा ना, मैं उसको एक अलग pen में लिख लेता हूँ, कौन सा pen ले लूँ, मैं दिखना चीए, वैसा pen लेना है नहीं यह दिखीगा नहीं मैं इसको ना, orange pen में ले रहा हूँ, orange pen में ठीक है, वो visible होगा तुमको, less dividend by subsidy, कितना amount था अब discussion बुरा कर चुक है, सिर्व amount का effect लेना है तो it was, it will come to 2 lakh 79,000 हो जाएगा भी, आपका NCI है जो भी change है, वो मैं इस pen में लूँगा orange pen, I hope it is visible, ठीक है, यह पहला तो मैंने एक impact ले लिया, जो लिया, उसको ठीकी मार देंगे आपन ले ठीकी, उसके बाद फिर console other equity, dividend expense, 50,000 से कम होना चीए मेरा क्योंकि parent ने बाटे dividend है, ठीक है, तो बाकी सब कुछ से में बाकी goodwill में कोई change नहीं है, सिर्फ जो console other equity है इसमें एक और adjustment आ जाएगा ठीक है, वो actually parent का adjustment है, तो मैं इसको थोड़ नीचे घीचूँँगा ठीक है, और लिखूँँगा less dividend by parent 50,000 रूपिया मेरा final amount will change न, कितना हो जाएगा final amount देखो 9,00-50, अच्छा जितना पहले था 11,16,00 था मेरे क्याल से, पहले amount कितना था रहे अपना पहले amount था 11,10,600 था, sorry तो 11,10,600 था, उसमें से 50,000 और कम हो जाएगा तो it will be 10,60,600 ये change है आपका, बराबर ये आपका नया आ गया, ये मेरा दूसरा impact भी हो गया ठीक है, उसके अलावा और क्या था effect एक था आपका investment in a limit कम होना चाहिए बराबर आउना कम करते हैं, सर इसके second effect कहा लोगे, balance sheet में लूँगा सबके second effect balance sheet में लूँगा, पहले मैं single effect दे रहा हूँ तो जो मेरा investment है URP के बाद खतम हो गया था न, आप सिफ देखो आप लिखो मत आप लिखोगे कब, घर पे पैट्नेस करते समय तो हम बोलेंगे dividend from associate क्या दे 1 lakh into 15% into 40% ता 6,000 तो आपका ये value गिर जाएगा पहले इट वस 2,500,600 minus 6,000, it will come to it will come to 199,600 ये तीसरा change तो तीनों dividend का एक एक effect मेंने ले लिया second effect है का balance sheet पे ठीक है, चलो, अब जब balance sheet बनाओगे तो कौन से amount change होएगे सबसे पहला मेरा investment in associate 199,600 उसके अलावा, मेरा और क्या change होएगा NCI और other equity ये दो change होएगा other equity हो जाएगा 10,60,600 और NCI हो जाएगा 2,70,000 बराबर उसके अलावा और क्या चीज़े आनी चाहिए सबके second effect क्या थे दो था आपके बाश डिविदेंट पेबल you had 2 डिविदेंट पेबल तो एक 6,000 और एक 50,000 तोटल हो गया 56,000 डिविदेंट पेबल और एक था डिविदेंट रिसेबल 6,000 रुपे का नेट मत कर देंगा वो आपसका नहीं अलग अलग है वो सारे है ठीक है तो डिविदेंट रिसेबल असेट साइड में एक लाइन छोड़ाएगा मैंने किदर तो जगा होगी अज़ेश्ट करना पड़ेगा नहीं है जगा थोड़ ऐसा में जगा बना लेता हूँ ठीक है डिविदेंट रिसेबल 6,000 और एक तरफ आपका आजाएगा डिविदेंट पेबल 50,000 प्लस 6,000 अब जब मैं ऐसे करता हूँ तो लेट्स सी इफ टैलीज और नॉट ठीक है मेरा पीपी है 10,30,000 प्लस 199,600 प्लस 8,67,500 प्लस 1,87,000 प्लस 7,00,000 प्लस 6,000 तो यह सेम अमोंट पे टैली होता है सेम अमोंट पे 2,99,0,100 लेट्स सी नीचे वाला 5,00,000 प्लस 10,60,600 प्लस 27,000 2,79,000 प्लस 5,50,000 प्लस 5,44,500 प्लस 56,000 2,99 2,99,0,100 तुम समझे अब देखो यह क्वेशन लेंदी पता है क्यों लग रहा हाँ आपको अभी क्योंकि मैं अभी case 2 discuss कर रहा हूँ ना एक्जाम में दुनों थे ना करना तो कोई भी एक करना था तो यह सीखने का पॉइंट वह इसा बहुत अच्छा चीज़ है सबको समझा क्या मैंने जान मुझके औरेंज में लिखा है ताकि जब आप revise करो आपको दिखे ना क्या क्या change हो इसकी वज़े से पूरा solution तो ना change होने वाला है तो वो दिखने में आपको ऐसा लगेगा कि एच्छा हाँ इतना ही change है मेरा तो यह entries are important सुर अब तो alternative number C बाकी है C तो बहुत चिंदी है C तो बहुत चिंदी है सुनना अब मैं पूरा B गॉबी करूँगा चलो मैं C की बात कर ले ता इधर आजाओ alternate number C alternative C क्या बोलते है बोलते है फरक इतना है बस कि उसमें dividend declared और paid दोनों है declared भी है लेकिन paid है बस dividend declared and paid अब चलो मैं देखता हूँ कि तुमको आता ही की नियाता अगर इसका जवाब तुमने दिया मतलब you have understood the question wholly and solely ठीक है entry same रहेगी सिर्फ एक चीज चेंज़एगा बताओ क्या ये alternative number B है न ये same रहेगा ये same रहेगा पुरा only one thing will change if you can tell me what will change मैं मान जाँगा आपको समझ किया बताओ क्या very good answer सुनना न बताओ क्या चेंज होएगा very good answer जहाँ जहाँ आपने payable कर रखा है न जहाँ जहाँ आपने payable कर रखा है बराबर बस ये कटके पते क्या हो जाएगा ये कटके ये कटके आपका बैंक हो जाएगा very good answer very good रूची, very good शशांक हिमेश, वेदाश्री, सार्तक, शोबना very good very good मीद बस ये payable जो है ये कटके हो जाएगा बैंक ये जो receivable है ये कटके हो जाएगा बैंक इसका मतलब इसकी balance sheet is same पूरा working all workings are same as alternate इसका मैं बोलूँगा all steps and workings देखो जो first effect है वो तो same रहा first effect तो same रहा वो तो change नहीं होएगा तो all working are same as alternative बी what will change balance sheet will change अब आता हो balance sheet के discussion पे रुको इसको किया copy इधर लाके किया copy होई नहीं रुको इसको किया copy इधर लाके इसको किया पेस्ट हो जा राजा चलो मैं को holy answer copy करना पड़ेगा क्या अब होईगा न पेस्ट पेस्ट यह ले बताओ क्या होएगा dividend receivable निकल जाएगा बराबर उसके अलावद dividend payable निकल जाएगा सिर्फ एक चीज़ चेंज होएगी balance sheet में बताओ क्या receivable निकल गया payable निकल गया सिर्फ bank adjust होना चीए bank में net impact कितना आना चीए extra तो 6000 कम होएगा 5000 कम होएगा 6000 बड़ेगा बस तो अपना जो cash bank था cash bank यह आपके लिए भैंकर बन जाएगा important क्योंकि इसका amount will change बराबर इसका amount क्या होएगा change जितना भी था वो तो ठीक है उसमें आप बोलते हैं न थोड़ा अलग पैंस ही करना पड़ेगा तो मैं बोलूँगा less 6000 less 50000 add 6000 अब यह क्यों add किया इसका source general entry में जाकर देखना मतलब net net आपको 50,000 से गिराना है तो आपका वाएगा 89 plus 98 minus 50 net में गिराया तो आपको जवाब आएगा 137,000 this is important year अच्छा मैं इसको orange में नहीं कोई दूसरे pen से लिखता हूँ ताकि वो मैं दिखा पा उसको red highlight में only cash bank is changing only this will change rest everything is same of course tally amount will also change tally amount अब इस पे नहीं होगा तो आपको निकालना पड़ेगा निया tally amount मैं कर लू 10,30, plus 199,600, plus 867,500, plus 1,37,000, plus 7,000, 29,34,100 मेरे ख्याल से मेरे को जबाब आ रहे 29,34,100 29,34,100 29,34,100 सर चेक तो कर लो ऐसी लिख दिया आपने चेक कर लेता हू 5,00, plus 10,60,600, plus 2,79,000, plus 5,50, plus 5,44,500, 29,34,100 done this is over this question is over मजा आ गया भाई अपने को ठीक है ये question का PDF में डाल दूँगा आपके लिए आपके उस पे डाल दूँगा मैं board notes वगेरा मैं डाल दूँगा PDF इसका question का आपके इस पास नहीं होगा ना किताब में तो मैं डाल दूँगा ठीक है चलो तो ये रापका question again I'll just repeat tension मतले ना ऐसे questions का ऐसे question को सीखने का इस question से ठीक है कि हम नया क्या सीखके जा रहे ये load मतले ना कि अभी मेरे exam में आया तो क्या हो अब तेरे exam में आया तो देखो तो आता है अगर तेरे exam में कुछ नहीं आया तो कैसे deal करना मैं ने क्या बता है जो अच्छे से आता है ना part उसको पहले cover करना ऐसे question को last में करना मैं बताओ चलो तुमको question नहीं आता हो क्या तुम basic PC लिखके आ सकते थे क्या तुम basic time ये सब आईने बगरा कर सकते थे बराबर चलो dividend तुमसे नहीं हुआ तो उसके बाद जब आप CFS बनाने को आओगे CFS तो उसमें जिस amount में change नहीं है जैसे पीपे में कोई change नहीं है वो लिखने का इसमें कोई change नहीं है अरे basic basic तो लिखो चाहुदा माग का question है चार तुम मिले और थोड़ा पता आता है तो साथ तो मिले और अच्छे साएगा दस तो मिले ऐसा दिमाग लगाने का exam में तुम क्या है तुम है ना या तो इसको पहले कर लेते हो तो फज जाते हो है ना या फिर तुम उसको करते ही नहीं हो तो फज जाते हो करने का जितना आपने limit जैसे equity capital इसका आधा-दा mark होता है ये सब का आधा-दा mark होता है ऐसा, ठीक है, तो कभी भी आपके अटेम में भी ये छोड़के भी कोई नया question दिख जाया किसी भी chapter का, तो you know how to deal with it, just try to score some marks in that, और जो अच्छा पाट है आपके paper में, निकालने अपने अपने गोस्पे, ठीक है, चलो, तो इसी बाट पे I will wrap up the session, I hope this was helpful, मैंने best try किया, इसको मैं summarize करूँ आपके लिए अब वापस अगर I say, अगर refer करोगे कुछ नहीं समझेगा, आपको बहुत tricky है वो समझेगा, बट बहुत समय जाएगा, तो अगर ये समझ गया, तो it is done, बहुत महिनत से मैंने इसका summarization लाया था मैं सच्छी बूलू, मुझे भी करते करते, जैसे मुझे समझ तो क्या था है solution इनका, बट इसको इस लेवल पर लेकर आना, कि मैं एक entry में कैसे बिठा हूँ इसको, कि ये entry मार यो tally हो गया, तो वो करने मुझे भी बहुत समय गया था, ठीक है, तो झाल, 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 झाल